दोस्तो आजकर डार्क मोट का एक ट्रेंड सा चल गया है क्योंकि आजकर लोग किसी भी एप का डार्क मोट यूज़ करना पसंद करते हैं और अभी हाल फिलाल में काफी पॉपलर एप्स ने भी अपने डार्क मोट का सपोर्ट यहाँ पे दे दिया है अभी कुछ दिनों पहले इंस्टाग्राम में भी डार्क मोट का सपोर्ट अब को मिल गया प्ले स्टोर में बिल गया और गुगल बहुस सारे अप्izes है जिसमें अब डार्क मोट का सपोर्ट आप को को enable करोगे तो आपका वह आप आटोमेटिक डार्क में चेंज हो जाए गया याने डार्क मोड उसमें इनेबल हो जाएगा और अभी वाट्सेब की बीटा वर्जिन में भी वाट्सेब नहीं डार्क मोड का जब चाहें dark mode कर लो, जब चाहें light mode कर लो, ऐसा नहीं दिया गया, यह जितने भी apps आज कल के dark mode का support दे रहा है, यह आपके phone के system के dark mode से इने connect करा दे रहा है, क्योंकि जब भी आप अपने setting में जा के और system के dark mode को enable करोगे, यह भी app automatic dark mode में change हो जाएंगे, और जब आप system के dark mode को Android 8 Oreo पे, 7 Nogget पे या 6 Mars Mellow पे run कर रहा है, तो उसमें आपको dark mode का support देखने को नहीं मिलेगा, अब इससे होगा क्या कि आप Instagram के official dark mode या Play Store के official dark mode का support आप अपने phone में नहीं पापा होगे, तो एक तरह से देखा जाए, तो जो भी लोग Android 8 या Android 7 और डिवाइस यूज कर रहे है तो आप उसके बहुजूद भी Instagram के official dark mode, Play Store के official dark mode या Google Photos के official dark mode और फ्यूचर में आने वाले WhatsApp के official dark mode को कैसे यूज कर पाओगे बिना system के dark mode का support पाए हुए, तो जानने के लिए इस वीडियो को लाज तक देखते रहे हैं, नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है सिद्धार, तो आ मैं कोई third party application आपको नहीं बताने वाला हो, कि आप Instagram के modded version को download करके उसमें dark mode enable कर लो, या Play Store का कोई third party application यूज करके उसमें dark mode enable कर लो, मैं official भी बताऊंगा, और मैं सही बताऊं, तो मुझे ये जब trick पता चली, तो मैं भी काफी सौक था, कि यार मतलब, मैंने Android 6 Mars मेलो पे dark mode यूज किया Instagram का official और Play Store का, तो मुझे खुद भी स्वास नहीं हो रहा था कि बिना system के dark mode को enable किये हुए, कैसे मैं officially dark mode को यूज कर रहा हूँ, तो मैंने सोचा कि आप में से बहुत सारे लोग हैं, जो आजकल के latest अभी Android app के version के वाले phone नहीं यूज कर पाना है, आप लोग तो आपको भी मैं बता दो कि आप किस तरीकी से Instagram के dark mode और Google Play Store, Google Photos या आने वाले future में अगर WhatsApp का भी dark mode मिलता है, तो उसके dark mode को कैसे use कर पाऊगे, तो काफी simple सा process है, आप ध्यान से देखिएगा, तो देखिए, प्रोसेस इस्टार्ट करने से पहले मैं आपको ये clear कर दूँ कि अगर आप ये confused होगे कि system का dark mode कैसे work करता है किसी phone में, तो मैं आपको बता देता हूँ, जैसे कि अभी आप देख सकते हो, यहाँ पर मेरे पास है Redmi Note 5 Pro, यहाँ पर मैं आपको setting में ले जाओ, और setting में आपको यहाँ दिखा दूँ, display setting में, तो यहाँ आप display setting में देख सकत हो, तो इसको मैं जैसे यहाँ पर enable करूँगा, तो enable करते ही मेरा पूरा phone का जो look है, वो dark mode में change हो जाएगा, अब चाहे हो notification panel हो, अब चाहे हो यहाँ यहाँ पर dark mode में change हो जाएगे, लेकिन system के dark mode से change करते हैं, यहाँ पर बहुत सरा application भी dark mode में change हो जाता है, जैसे कि यहाँ यहाँ पर मैं अगर instagram की बात करूँ, तो instagram में आप देख सकते हो, कुछ इस तरीकी का dark यहाँ पर देखने को मिल जाएगा, यहाँ पर whatsapp की बात करें, तो whatsapp ब्लैक स्क्रीन देखने को मिल जाएगी, क्योंकि मैं beta user हो, और यहाँ अगर बात करें play store की, तो play store भी आप देख यहाँ पर देखने को मिल गया, तो यह होता है system का dark mode का support, जिसमें आप enable करते हैं, अपने पूरे phone को dark में change कर सकते हो, और उसी कि dark mode enable होते हैं, यह आपका instagram, play store और whatsapp भी आपको dark में देखने को मिल जाता है, लेकिन अभी मैं इनकी बात नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि यह phone तो यहाँ पर बात कर रहा हूँ काफी old phone में dark mode enable करने की, तो जैसे कि अभी आप देख सकते हो, यह है Samsung का J2 6 model, जो कि काफी पुराना एक तरह से model है, और इसमें मैं आपको Android version दिखा दूँ, जैसे कि आप देख सकते हो, अगर about device में आपको दिखा दूँ, तो यह Android version है, इसका marshmallow जैसे कि आप देख सकते हो, 6.0.1, यह marshmallow पर बेस्ट है, जिसके बाद इस phone में update कोई नहीं आया, इसमें dark mode में आपको दिखा दूँ कि अगर मैं display setting में आता हूँ, तो यहाँ पर कोई dark mode का support देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि यह काफी पुराना model है, इसमें कोई dark mode का यहा यहाँ पर official है, और यहाँ पर यह आप देख सकते हो, सारे light mode में ही आपको देखने को मिल जा रहा है, तो process काफी simple है, आपको एक application download करना है play store से, जिसका नाम है dark mode, जिसकी size 1 MB के approach होगी, मैं इसका link video के description में भी दे दे रहा हूँ, आप directly वहाँ से भी download कर सकते हो, तो आपको night mode को select किया, तो यहाँ पर देख सकते हो, background black में हो गया, अब background black हो गया, उसके बाद अब यहाँ पर play store को open करते हैं, तो यहाँ पर देख सकते हो, कि play store open होते ही, यहाँ पर play store का interface था हो, यहाँ पर dark में एक दम totally तरीके से change हो गया, जैसे कि अभी हाल फिलाल में official play store के update में देखने को मिला है, और बात करें Instagram की, तो Instagram भी आप यहाँ पर देख सकते हो, कि totally dark mode में यहाँ पर change हो गया, बिना किसी third party इंस्टा अप्लिकेशन का यूज की हुए, और यहाँ पर मैं इस phone में WhatsApp का beta version नहीं यूज कर रहा हूँ, नहीं तो मैं आपको यहाँ दिखा देता कि WhatsApp का इस play screen black में यहाँ पर देखने को मिल जाता है, और यह भी clear हो जाता है, कि अगर future में WhatsApp का dark mode आता है, तो इस app के थ्रूँ आप WhatsApp के dark mode को भी इस phone में use कर सकते हो, और मैं यहाँ पर आपको दिखा भी दूँ, और कि अगर मैं इस dark mode वाले application में आके, अगर मैं यहाँ यहाँ के थ्रूँ ही directly dark mode को enable कर सकते हो, तो देखा आपने कितना simple सा process ता आप कम data खर्च करके, बीना system के dark mode को enable किये हुए, आप इस app के थ्रूँ dark mode को enable करके, अपने Instagram, Play Store, Google Photos, और में भी आने वाले future में, अगर WhatsApp का भी black dark mode update आता है, तो उसका भी dark mode आप अपने phone में use कर सकते हो, जैसे कि मैंने आपसे कहा था कि मैं कोई third party Instagram का अप्लिकेशन नहीं, Play Store का अप्लिकेशन नहीं, Google Photos का अप्लिकेशन नहीं बताने वाला हो, तो जैसे कि आपने देखा भी, यह सारे application official थे, बस आप यह ध्यान रखना कि आपका Instagram update हो Play Store से, क्योंकि अब भी हाली फिलाल में उ ज़रूर बताईगा और यह वीडियो अपने उन दोस्तों के साथ share कीजेगा, जो अभी latest smartphone नहीं जूच कर रहे हैं, या वो काफी पुराने Android version पर हैं, जैसे कि मैंने कहा कि 6, 7 या 8 वाले पे, तो उनके लिए वीडियो काफी helpful होगी, क्योंकि इस trick से, वो अपने dark mode को enable करके Instagram के dark mode और Google Play Store के dark mode को use कर सकते हैं, और चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्स्क्राइब करने के साथ बिल आइकन को जूर दबाएगा, ताकि future में आने वाले ऐसे interesting take और customization की वीडियोस के update आपको मिल सके हैं, तब तक के लिए thanks और watching मिलते हैं नई वीडियो के साथ, see you soon.